नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल परफेक्ट एग्रीकोर्स में। दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे history of nematology in India. History of nematology मतलब नेमेटोलॉजी का डेवलपमेंट इंडिया में कैसे हुआ। तो सबसे पहले नेमेटोलॉजी का डेवलपमेंट होने के लिए सबसे पहले नेमेटोड का इन्फेस्टेशन जरूरी है। मतलब किसी भी चीज़ का डेवलपमेंट करने के लिए किसी भी चीज़ का प्रॉब्लम होना जरूरी है। जैसे हम लोग हिंदी में डायलॉग बोलते हैं, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। ठीक है, there is a need for the things of discovery. So 1901 में बार्बर साहब जो हैं वो फर्स्ट टाइम रिपोर्ट किए रूट नोट नेमाटोड को। In 1901 Barber first time reported the root knot nematodes on tea crop from the which, which state? Tamil Nadu, in the district Devala state. Then in 1906 Butler reported root knot nematode on black pepper from the Kerala. In during the 1913 to 1919 Butler reported Ufra disease on rice from Bengal, and Ufra disease of rice is caused by Ditylenchus angustus. दोस्तों ये उफरा डिजीज इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा। 1901 भी इंपॉर्टेंट है, बटलर का उफरा डिजीज इंपॉर्टेंट है। Then 1926 to 1930, 1926 to 1933 Iyer reported root knot nematode infestation on vegetable and other crop. Then 1934 to 1936 Dastur reported white tip disease of rice which is caused by Aphelenchoides besseyi from the central India. ये आप इंपॉर्टेंट मार्क कीजिएगा। 1959 में Prasad, Mathur and Sehgal together reported cereal cyst nematode for the first time from the India. दोस्तों ये स्लाइड से कौन कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो 1901 इंपॉर्टेंट है, then 1913 to 1919, then 1934 to 1936 important है, ठीक है, एंड 1959 भी इंपॉर्टेंट है। इसमें से चार पॉइंट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद 1961 में क्योंकि नेमाटोड का इन्फेस्टेशन डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप पे ऑब्जर्व करने, करने लगा गया, तो नेमेटोलॉजी का लेबोरेटरी स्टैब्लिश हुआ। कहाँ पे स्टैब्लिश हुआ, तो कोयम्बटूर में। कोयम्बटूर में with the help of Rockefeller Foundation and ICAR, Indian Council of Agriculture Research. Then nematology unit establish हुआ कहाँ पे, पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट शिमला पे, CPRI, Central Potato Research Institute है। तो एक क्वेश्चन तो ये भी पूछता है कि सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट है कहाँ पे, तो शिमला में है, ठीक है। यहाँ से ये पॉइंट ध्यान रखना है। उसके बाद 1963 में क्या हुआ कि लेबोरेटरी स्टैब्लिश हुआ पोटैटो सिस्ट नेमाटोड के लिए, कहाँ पे? तो उथांग मंदलम में with the help of Indian Council of Agriculture Research. 1964 में first international nematology course held हुआ, कहाँ पे पढ़ाया गया? तो आईआरआई न्यू दिल्ली में। Then 1966 में, in 1966 Nair Das and Menon first time reported the burrowing nematode on banana. ठीक है, कहाँ से? For the first time from the Kerala. तो दोस्तों सभी नेमाटोड जो फर्स्ट टाइम रिपोर्ट किया गया इंडिया में कौन से स्टेट से, वो हमको ध्यान रखना है। ठीक है, उसके बाद division of nematology establish at IRI New Delhi. Okay, तो इसमें हमारा 1966 का नायर दास एंड मेनन वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे morphology and anatomy of the nematode. Nematode दिखता कैसा है, नेमाटोड का बॉडी के अंदर स्ट्रक्चर क्या क्या पाया जाता है, ये सब चीज़ हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो what is nematode? तो nematodes are triploblastic, bilaterally symmetrical, unsegmented, pseudocoelomate, vermiform and colourless animal है। ठीक है, उसमें और क्या होता है कि नेमाटोड जो होता है दो तरह के पाए जाते हैं, एक तो प्लांट पैरासिटिक, एक एनिमल पैरासिटिक, और कुछ नेमाटोड फ्री लिविंग भी होते हैं। ठीक है, तो प्लांट पर हमारा जो है इंपॉर्टेंट क्या है एग्रीकल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से, प्लांट पैरासिटिक नेमाटोड है। मतलब प्लांट को जो नेमाटोड हार्म कर रहा है या फिर प्लांट को जो नेमाटोड बेनिफिशियल है एग्रीकल्चर के लिए, वो हम लोग इसमें पढ़ते पढ़ेंगे। जैसे बेनिफिशियल नेमाटोड का नाम से एक कोर्स अलग से आता है। ठीक है, तो plant parasitic nematodes are slender, elongate, spindle shaped और फ्यूजीफॉर्म है। फ्यूजीफॉर्म क्या होता है दोस्तों, यहाँ पॉइंट ऑफ ध्यान देंगे, एक ग्रीन कलर का जो बनाया हुआ है टैपरिंग टुवर्ड्स बोथ एंड है, मतलब जो दोनों तरफ का एंड होता है नेमाटोड का, माउथ एंड एनस, वो पॉइंटेड रूप में एंड होता है। ठीक है, और एक सर अगर हम क्रॉस सेक्शन बनाते हैं तो क्रॉस सेक्शन में कैसा दिखाई देता है, circular. It appears in it appears circular in cross section. Okay, तो हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं दोस्तों कि नेमाटोड जो होता है वो बायलेटरली सिमेट्रिकल होता है। तो ये क्वेश्चन ये कॉमन है, ये कॉमन है तो इसलिए एग्जाम में ये नहीं पूछता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है क्या कि नेमाटोड में रेडियल सिमेट्री कहाँ मिलता है, तो radially symmetrical traits triradiates, tetraradiate and hexaradiates कहाँ मिलता है, तो नेमाटोड के एंटेरियर रीजन में। एंटेरियर एंड पोस्टीरियर रीजन दो होता है, तो एंटेरियर रीजन कहाँ पे होता है, माउथ वाला रीजन को हम लोग क्या बोलते हैं, एंटेरियर रीजन बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद स्यूडोसिलोमेट क्या होता है, triploblastic क्या होता है, बायलेटरली सिमेट्रिकल क्या होता है, हम लोग अगले स्लाइड स्लाइड में पढ़ेंगे। जैसे बायलेटरली सिमेट्रिकल क्या होता है कि हमारा जो बॉडी को हम डिवाइड करेंगे तो वो दो इक्वल भाग में डिवाइड हो जाएगा। और रेडियल सिमेट्री क्या होता है कि तो बाइलेटरल सिमेट्रिकल किसी भी एक प्लेन में ही दो दो इक्वल भाग में डिवाइड होगा। रेडियल सिमेट्री में क्या होता है कि किसी भी प्लेन में काटेंगे तो वो दो इक्वल भाग में डिवाइड हो जाएगा, उसको रेडियल सिमेट्रिकल बोलते हैं। ठीक है? अब क्वेश्चन क्या बोलता है कि लॉन्गेस्ट नेमाटोड कौन सा है? लॉन्गेस्ट प्लांट पैरासिटिक नेमाटोड कौन सा है? ये क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है? तो the length of nematodes vary from point two M M point two M मतलब मिनिमम साइज़ जो होता है वो पॉइंट टू एमएम होता है। तो शॉर्टेस्ट हो गया। शॉर्टेस्ट नेमाटोड कौन सा है? प्राटाइलेंकस स्पेसीज है। ठीक है? And longest means eleven M M का प्लांट पैरासिटिक नेमाटोड लेंथ का होता है। इसका नाम क्या है? पैरालोंगिडोरस मैक्सिमस। ठीक है? लॉन्गेस्ट नेमाटोड को हम लोग ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये बहुत बार एग्ज़ाम में पूछा गया है। ठीक है? Their body width vary from point zero one to point zero five M M. Okay, उसके बाद अलग अलग नेमाटोड, जैसे हम लोग क्या बोल रहे हैं, potato cyst nematode, root knot nematode, ठीक है, या फिर सीरियल सिस्ट नेमाटोड्स। तो अलग अलग नेमाटोड जो होता है वो अलग अलग शेप का होता है। तो उसमें से कुछ का एग्जाम्पल पूछा जाता है कि ये नेमाटोड का दे देगा कि मेलिडोगैन स्पेसी कौन सा शेप का होता है, ऑब्जेक्टिव में ये दे देगा। ठीक है, तो कुछ जेनरा जैसे मेलिडोगैन स्पेसी हो गया, वो कैसा होता है, पियर शेप होता है। ठीक है, ग्लोबोडेरा स्पेसी क्या हो गया, ग्लोबोडेरा स्पेसी सिस्ट होता है, सिस्ट नेमाटोड होता है, वो कैसा हो गया, तो ग्लोबुलर शेप होता है। अब देखो, देखिए दोस्तों कितना याद करना इजी है। Globo means globular, globo globular, दोनों आप लोग रिलेट कर सकते हैं। रो, रोटाइलेंकस रेनिफॉर्मिस रेनिफॉर्म्स, इसमें नाम नहीं पता है। सैकेट, सैकेट मीन्स क्या होता है, टाइलेंकुलस सेमी पेनेट्रेंस है, सैकेट शेप है। सैक मीन्स क्या होता है, बोरी होता है। ठीक है, तो हमको याद कौन कौन सा रखना है, मेलिडोगैन का ध्यान रखना है और टाइलेंक टाइलेंकुलस सेमी पेनेट्रेंस का ध्यान रखना है। ठीक है, ये दोनों एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए हमने ये पॉइंट यहाँ पे कवर किया है। बाकी अब अलग अलग नेमाटोड का और भी सब शेप होता है, जैसे डैगर नेमाटोड होता है और ऐसे बहुत सारे नेमाटोड है। आप लोग बोलेंगे तो हम उसका लिस्ट दे देंगे। ठीक है, उसके बाद नेमाटोड जब स्वेल करता है तो उसका रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल इंक्रीज करता है, इसलिए उसमें स्वेलिंग कैपेसिटी होती है। ठीक है, अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि लॉन्गेस्ट नेमाटोड, एक नेमाटोड ये है, माइक्रोस्कोपिक व्यू है, ये कितना छोटा है, और ये नेमाटोड माइक्रोस्कोपिक व्यू है, ये कितना छोटा है। ठीक, एक, एक, एक कितना बड़ा है। तो पैरालोंगिडोरस मैक्सिमस जो है लॉन्गेस्ट नेमाटोड है एंड प्राटाइलेंकस स्पेसी जो है वो शॉर्टेस्ट नेमाटोड है। ठीक है, उसके बाद हम बाइलेटरली सिमेट्रिकल का बात किए थे, तो बाई मीन्स क्या होता है, टू मीन्स जब बॉडी को हम डिवाइड करेंगे तो दो इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाएगा और बॉडी जो होगा वो मिरर इमेज एक दूसरे का होगा। ठीक है, उसको हम लोग बाइलेटरली सिमेट्रिकल बोलते हैं। Means when the body of nematode divided into two equal halves When the body of the nematodes are divided then they can be divided into two equal halves and both are the mirror image of each other. Okay, then हम लोग बात किए थे triploblastic का। What is triploblastic है? तो triploblastic दोस्तों जब तब कहेंगे जब नेमाटोड में तीनों लेयर प्रेजेंट होगा। All three layers are present in the when all three layers are present in the nematode then it is known as triploblastic है। Example ectoderm, mesoderm and endoderm. ठीक है, अब वो लेयर जो है हम लोग कहाँ पे स्टडी करते हैं? तो एम्ब्रायोनिक स्टेज में करते हैं। ठीक है, तो in the when the all three layers ectoderm, mesoderm and endoderm are present in the embryo then nematodes are known as called as triploblastic. ठीक है, अब हम लोग एक बात कहते हैं स्यूडोसिलोमेट है। स्यूडोसिलोमेट में क्या होता है कि फ्लूइड फील्ड होता है उसमें। ठीक है, उसमें ट्रू फ्लूइड प्रेजेंट नहीं होता है। फ्लूइड फील्ड होता है मतलब जो इनर लेयर होता है वो लाइनिंग नहीं किया रहता है। ठीक है, तो उसके बाद बॉडी कैविटी होता है और मेजोडर्म से टोटली सराउंडेड नहीं होता है। मेजोडर्म से टोटली सराउंडेड नहीं होता है, इसलिए हम उसको क्या बोलते हैं, क्या, क्या बोलते हैं, स्यूडोसिलोमेट है। स्यूडोसिलोमेट। जैसे यहाँ पे दोस्तों हम देख रहे हैं कि ये, ये रीजन जो है वो स्यूडोसिलोमेट वाला रीजन है। ये ग्रीन, हल्का ग्रीनिश जो रीजन है वो स्यूडोसिलोमेट वाला है। ठीक है, उसके बाद रेडियल सिमेट्री क्या होता है, तो radial symmetry when a body plan और when a body of nematode is divided into similar halves in any plane है, मतलब हम जब किसी भी प्लेन में लाइक this है, लाइक परपेंडिकुलर, लॉन्गिट्यूडनल या फिर डायगोनली, किसी भी प्लेन में जब हम नेमाटोड को डिवाइड करेंगे तो वो टू इक्वल हाफ में डिवाइड हो जाएगा। When body of the nematodes divided into two equal halves then it can be divided into two equal halves in any plane. Okay, और ये किसका कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो sessile and bottom dwelling animals का एक कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। इसका एग्जांपल कौन सा है, तो sea anemone and star fish है। ठीक है, अब दोस्तों नेमाटोड जो ऐसे हैं हम लोग पहले ही बताएँ कि तीन तरह के होते हैं। कौन कौन सा, plant parasitic nematode, animal parasitic nematode and free living nematode. तो जो भी पैरासिटिक नेमाटोड होते हैं वो हम साइज में छोटे होते हैं और फ्री लिविंग नेमाटोड जो होते हैं वो साइज में बड़े होते हैं। ठीक है, और फ्री लिविंग और पैरासिटिक का मतलब क्या है कि वो नेमाटोड जो या तो प्लांट और एनिमल पे डिपेंड करे और जिंदा रहने के लिए उसको पैरासिटिक बोलते हैं। फ्री लिविंग मीन्स सेप्रोफाइटिक है, वो dead and dead decaying material से खाकर जिंदा रहता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्री लिविंग बोलते हैं। ठीक है, अब जैसे प्लांट में लॉन्गेस्ट नेमाटोड की बात की तो कौन सा हो गया, पैरालोंगिडोरस, पैरालोंगिडोरस मैक्सिमस है। वैसे एनिमल एंड ह्यूमन पैरासिटिक में हेलमिन्थिस बोलते हैं। हम लोग पहला लेक्चर में पढ़ाए थे कि हेलमिंथोलॉजी क्या होता है। जब हम लोग ह्यूमन पैरासिटिक नेमाटोड का स्टडी करते हैं, उस कंडीशन में हम लोग हेलमिंथोलॉजी बोलते हैं। और जब प्लांट पैरासिटिक नेमाटोड का स्टडी करते हैं, उस कंडीशन में हम लोग नेमेटोलॉजी बोलते हैं। ठीक है? तो ह्यूमन पैरासिटिक या फिर एनिमल पैरासिटिक में, मैमल पैरासिटिक में सबसे लंबा नेमाटोड होता है, उसका हाइट कितना होता है? ट्वेंटी सेवन फीट है। ट्वेंटी सेवन फीट और वो किसको पैरासिटाइज करता है? तो वेल फ़िश को। और यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं बोल्ड लेटर में, जो यहाँ पे पॉइंटर की तरफ़ ध्यान दे। टेपवर्म जो ह्यूमन पैरासिटिक है, फिलेरियल वर्म ह्यूमन पैरासिटिक है, उजरेरिया बैंक्रॉफ्टी आप लोग देखते होंगे हाथी पाव डिज़ीज़ बोलते हैं, ठीक है, राउंड वर्म एस्केरिस लुम्ब्रिकोइड्स और गुनिया वर्म से ड्रैन ड्रैकुनकुलस मेडिनेंसिस, ठीक है। उसके बाद नेमाटोड के पास क्या होता है, वन और टू ट्यूबुलर ग्लैंड्स होता है, वन और टू ट्यूबुलर गोनाड्स होता है, जो मेल और फीमेल में सेपरेटली खुलता है। जैसे फीमेल में खुलता है कहाँ पे, गोनाड्स में, एंड मेल में कहाँ पे खुलता है, ओपन होता है रेक्टम में, ठीक है। और रेक्टम जो होता है मेल के पास, उसमें क्या होता है, कॉपुलेटरी स्पिक्यूल्स है। हम लोग दोस्तों इसका फंक्शन डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन आगे के लेक्चर में, ठीक है। जब हम लोग male and female reproductive system पढ़ाएँगे नेमाटोड का, तो उसमें हम लोग इसका डिटेल पॉइंट पढ़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों पीछे का स्लाइड में हम लोग क्या ध्यान रखना है, डिफिनेशन ध्यान रखना है, bilaterally symmetrical, radial symmetrical, pseudocoelom और triploblastic को बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला स्लाइड में क्या होता है, ये हमारा एनाटॉमी है, right from the anterior into posterior end, ठीक है। दोस्तों एनस, एनस जो होता है वो क्या होता है, सबसे लास्ट पोर्शन नहीं होता है, सबसे लास्ट पोर्शन कौन सा होता है नेमाटोड का, वो टेल होता है, ठीक है। सबसे लास्ट पोर्शन जो होता है वो टेल होता है, उसको हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, तो post anal part of the nematode is known as tail. यहाँ तक तो हमारा दोस्तों एनस है, यहाँ पे जाकर एनस तक ये रीजन खत्म हो गया। इसके बाद इस रीजन में क्या है, बचा हुआ है ना, इस रीजन में, इस रीजन में बचा हुआ है, तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, हम लोग इसको क्या बोलेंगे कि ये एनस नहीं है, पोस्ट एनल पार्ट नहीं है, ये जो है क्या है, ये है post anus part. Post anus part को क्या बोलते हैं, टेलस। मतलब लास्ट पोर्शन अगर नेमाटोड का पूछेगा तो क्या बोलेंगे, टेल होता है, न कि एनस होता है। और उसको डिफाइन कैसे करेंगे, पोस्ट एनल पार्ट है। अब ये डिफरेंट डिफरेंट है, जैसे ये माउथ है, ये रिट्रैक्टेड पायर्सिंग कैप है, ये नर्व रिंग है, फेरिंग्स है, स्क्रेटरी पोर है, इंटेस्टाइन है, सीडोसिलोम है, ओवरी है, क्यूटिकल है, ये सब नेमाटोड का जनरल स्ट्रक्चर है, ठीक है। अब नेमाटोड को नेमाटोड बॉडी को डिफरेंट डिफरेंट सेगमेंट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। अब डिफिनिट पार्ट में बट सर्टेन सब डिवीजन दिया गया है, ठीक है। अब एंटीरियर पार्ट जो होता है कहाँ से स्टार्ट होगा? हेड से। Anterior part start with the head which consist of, अब हेड में कौन कौन सा आता है? माउथ एंड फेरिंग्स है। माउथ आता है एंटीरियर पार्ट में, एंटीरियर पार्ट में माउथ एंड फेरिंग्स आता है। एंटीरियर पार्ट में क्या आता है? माउथ एंड फेरिंग्स है। अभी दोस्तों हम लोग धीरे धीरे इसका अच्छा से लिखना सीख जाएंगे। माउथ पार्ट में क्या होता है? एंटीरियर होता है एंड फेरिंग्स होता है, ठीक है। उसमें क्या क्या रहता है? तो सेफेलिक पेपिला रहता है और इसको हम लोग क्या बोलते हैं? सीटा बोलते हैं, ठीक है। अब पोर्शन जो होता है हेड और ओसोफेगस के बीच में पोर्शन जो होता है, यहाँ पे दोस्तों ओसोफेगस होता है, यहाँ पे दोस्तों ओसोफेगस होता है, ठीक है। तो पोर्शन जो होता है हेड एंड ओसोफेगस के बीच में, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? नेक बोलते हैं। उसको हम लोग क्या बोलते हैं? नेक बोलते हैं, ठीक है। और एनस पे एनस से स्टार्ट होकर, एनस से स्टार्ट होकर पोस्ट एनस पार्ट तक इसको क्या बोलते हैं? इसको क्या बोलते हैं हम लोग? टेल बोलते हैं, टेल बोलते हैं, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? टेल बोलते हैं। नेमाटोड जो है वो क्या होता है? नेमाटोड बॉडी जो होता है वो डिफरेंट डिफरेंट बॉडी सिस्टम के द्वारा बनता है। जैसे हमारे यहाँ रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए अलग होता है, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम के लिए अलग होता है, सांस लेने के लिए अलग होता है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम अलग होता है। वैसे ही नेमाटोड में अलग अलग काम के लिए अलग अलग सिस्टम प्रेजेंट है। जैसे कौन कौन सा प्रेजेंट है? तो नेमाटोड का बॉडी जो होता है वो बॉडी वाल होता है, नर्वस सिस्टम होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम होता है एंड रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है, ठीक है। दोस्तों ये वर्ड ध्यान रखना है, सेक्रेटरी एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है, सेक्रेटरी एक्सक्रीटरी सिस्टम है। और नेमाटोड को जब हम लोग जनरली डिवाइड करते हैं तो क्या करते हैं? डोर्सल, डोर्सल मीन्स पीछे, वेंट्रल मीन्स आगे, उसके बाद right lateral and left lateral. Longitudinally हम इसको चार भाग में डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये इसमें से क्या है, हमने सारा पॉइंट पढ़ा दिया है, लेकिन याद करने वाली बात कौन सी है कि हम लोग ये बता दिए हैं कि नेमाटोड जो होता है फ्रेश वाटर में भी होता है, मैराइन भी होता है, टेरेस्ट्रियल मतलब टेरेस्ट्रियल मतलब जमीन पर रहता है, फ्रेश वाटर मतलब फ्रेश पानी में रहता है, रिवर में, और मैराइन मतलब समुद्र में रहता है। bilaterally सिमेट्रिकल, triploblastic, अनसेगमेंटेड होता है, स्यूडोसिलोमेट होता है, ये सब हमने बता दिए हैं। वर्मीफॉर्म होता है, राउंड इन क्रॉस सेक्शन, ये सब इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है? bilaterally सिमेट्रिकल, और इंपॉर्टेंट क्या है कि नेमाटोड में कितने जुवेनाइल स्टेज मिलते हैं, नेमाटोड में कितने जुवेनाइल स्टेज मिलते हैं तो चार है। और उसके बाद नेमाटोड में कितने लीव्स मिलते हैं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो आप लोग इसको खास करके ध्यान रखेंगे कि नेमाटोड में कितने लीव्स मिलते हैं, सिक्स लीव्स है, ओके।
और सेंसरी स्ट्रक्चर अगर बात करेगा तो कितने मिलते हैं? सिक्सटीन, ठीक है। इसके पास सेफेलिक सेंस ऑर्गन होता है, सेफेलिक सेंस ऑर्गन होता है, एक स्पेशल सेंस ऑर्गन है, जिससे कि वो क्या काम करता है आपको हमको कमेंट बॉक्स में बताना है। उस सेंस ऑर्गन का नाम क्या है? एम्फिड्स है। आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में इस सेंस ऑर्गन का क्या फंक्शन है ये जरूर बताएँगे, ठीक है। उसके बाद हमारे पास डिवाइड के ये इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है एग्जाम के लिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Nematode body, nematode body do not possess specialised circulatory and respiratory system. हमने दोस्तों अभी पीछे के स्लाइड में क्या पढ़ाया था कि नेमाटोड के पास डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम होता है, जैसे बॉडी वाल होता है, नर्वस सिस्टम होता है, सेक्रेटरी एक्सक्रेटरी सिस्टम होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है। यहाँ पे दोस्तों circulatory system and respiratory system का नाम नहीं आया है, मतलब पूछेगा एग्जाम में कि which systems are absent in nematodes. और पहला ऑप्शन रहेगा सर्कुलेटरी, दूसरा ऑप्शन रहेगा रेस्पिरेटरी, थर्ड ऑप्शन रहेगा both A and B, and fourth option रहेगा नन ऑफ the above. तो क्या लगाना है? बोथ ए एंड बी, ठीक है। तो अब दोस्तों सर्कुलेटरी तो होता नहीं है, तो नेमाटोड सांस कैसे लेता है? जैसे हम लोग को पता है कि ह्यूमन सांस कैसे लेता है, तो ह्यूमन का ऑक्सीजन बॉडी में सप्लाई कैसे होता है? क्योंकि ब्लड सर्कुलेट होता है, हार्ट से पंपिंग होकर ब्लड पूरे बॉडी में सप्लाई होता है। तो नेमाटोड के पास ऑक्सीजन का सर्कुलेशन कैसे होता है? तो नेमाटोड ऑक्सीजन का सर्कुलेशन कैसे करता है? क्यूटिकल के थ्रू, क्यूटिकल के थ्रू, ठीक है। ये ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना है कि नेमाटोड का सर्कुलेशन ऑक्सीजन का कैसे होता है, तो क्यूटिकल के थ्रू होता है, ठीक है। और कौन सा प्रोसेस के द्वारा? तो सिंपल डिफ्यूजन के द्वारा, ओके। उसके बाद नेमाटोड जो है वो अलग-अलग भागों में डिवाइड किया गया है, outer body wall, inner body tube, ठीक है। अब आउटर बॉडी ट्यूब में कौन-कौन से आते हैं, इनर बॉडी ट्यूब, ट्यूब में कौन-कौन से आते हैं, ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, ओके दोस्तों। यहाँ तक समझ में आया है तो आप लोग हमारे वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।